बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज के वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र देखिए यहाँ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी की बात करने वाले हैं। जो सेमेस्टर वाइज आपका जो पेपर हुआ था फर्स्ट सेमेस्टर वालों का, तो उनका result आ चुका है, चाहे BA में हो या फिर bsc में हो या फिर bcom में हो, आपका result आ चुका है। तो आप सभी छात्रों से कहना चाहूँगा कि आप अभी अपने result को डाउनलोड कर लें और देख लें कि आप पास हैं या फेल। जैसे कि इस छात्र ने मुझे अभिषेक कुमार हैं, इनका रोल नंबर ये दे रखा है, मैंने रोल नंबर हटा दिया है ताकि आप इनको अब यहाँ देखिए बात करने वाला है। नीचे हम जाने के बाद में अब देखेंगे कि ये बच्चा पास है फेल, लेकिन यहाँ देखो यदि result स्टेटस की बात की जाए तो ये बंदा फेल है। अब फेल क्यों है अब मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि आप इनको देखकर आप कह सकते हैं कि वो कैटेगरी में फेल, कौन से कौन सी कैटेगरी में फेल है, कौन कौन से पेपर में फेल है। अब हम नीचे जाएंगे, देखिए देखिए जैसे ये हिस्ट्री, इसके पास हिस्ट्री थी, पॉलिटिकल साइंस थी और हिंदी थी, ये इसके मेजर सब्जेक्ट थे और माइनर सब्जेक्ट बॉटनी था। देख सकते हैं सारे कोर्सेज यहाँ बोल रखे हैं। तो इनमें तो ये बच्चा क्वालिफाई है, इसमें पास है, सी मिला है, सी मिला है ए ग्रुप में। यहाँ देखो ये एफ और एफ ये दो मिले हैं, ये दो सब्जेक्ट में ये बंदा क्या है, जो इंडियन नेशनल मोमेंट, मोमेंट है, इसमें ये बच्चा फेल हो चुका है। एक ये पेपर है इसका कोड का, एक ये कोड है, आप देख रहे हैं इन दोनों में ये बच्चा क्या है, फेल हो चुका है हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस में। इसका जो मेन पेपर थे उनमें भी क्या हुआ, ये फेल हो गया दो सब्जेक्टों में। अब कितने नंबर आए, उन लोगों ने नंबर तो मेंशन नहीं किया है, अब नंबर मेंशन क्यों नहीं किया है ये वो जाने। अब देखो यहाँ ध्यान से देखा जाए अब किस तरीके से मेंशन, अब इनको यदि परसेंटेज निकाली जाए तो हम परसेंटेज कैसे निकालेंगे, कितने नंबर हम पास हुए हैं। तो यहाँ देखो उन्हें टोटल क्रेडिट लिखा है, ये टोटल क्रेडिट अर्न लिखा है कि कितने 25 में से आपको 15 नंबर मिले हैं। इसकी जो एस जी पी ए निकल के आया वो इतना निकल के आया। वही बात उन्होंने की है कि टोटल यहाँ मिले हैं, इन्हें जो अर्न हुए हैं 15 नंबर मिले हैं, पॉइंट्स 90। और यहाँ बोला गया है जो सी जी पी ए है इसको आपको बस ध्यान रखना है, इसको ये कितना है आपका, यदि आपका 3.6 है तो इसमें आपको 9.5 से गुणा कर देनी है, तो आपका परसेंटेज निकला आएगा इतना 34.2। आप याद रखना जितनी भी आपकी सी जी पी ए है उसमें आपको 9.5 से गुणा करनी है, आपकी परसेंटेज निकल के आएगी कि आप कितने परसेंट से पास है। ठीक है, क्लियर हो गया। ये बंदा दो सब्जेक्ट में फेल है। अब यार दो सब्जेक्ट में फेल है तो इसको इंप्रूवमेंट देने का नहीं लगेगा। हो सकता है ये दो सब्जेक्ट में फेल है तो इसके सेकंड सेमेस्टर में इसका एडमिशन तो हो जाएगा, लेकिन इसको क्लियर करना पड़ेगा। पहले जो बैक लगी उसको क्लियर करना होगा, साथ ही साथ सेकंड सेमेस्टर का पेपर हो जाएगा, लेकिन बैक आपका यदि दो पेपर में सब ये बैक है तो इसकी प्रोसेस क्या है मैं यूनिवर्सिटी के साइट पर देख लूंगा कि अब की यूनिवर्सिटी क्या करने वाली है। पहले यदि हम दो पेपर में फेल थे तो फेल थे समझ लो, आपको फिर उसके बाद में कुछ नहीं मिलने वाला, एक्स फॉर्म डालोगे। अब ये सेमेस्टर में क्या है उसके बारे में आपको डिस्कस करूंगा, पहले इसके बारे में जानकारी लूंगा पूरी तरीके से कि दो सेमेस्टर में यदि सेमेस्टर वाले स्टूडेंट है, ठीक है, तो स्टूडेंट वगैरह का फॉर्म पड़ जाता है और वो सेकंड सेमेस्टर में भी आ जाता है, लेकिन उसको पहले क्लियर करना होता है फर्स्ट सेमेस्टर को भी साथ में, ठीक है, दोनों को साथ में करना होता है।
अब यहाँ देखिए नीचे उन्होंने एक कुछ एक साड़ी बनाई है, ठीक है, और आप देख रहे हैं यूपी गवर्नमेंट के सबसे ये साड़ी बनाई गई है, ठीक है, पासिंग result के बारे में बताया गया है और ये सीबीएसई पैटर्न से है, ठीक है। तो यहाँ यहाँ बोला गया है जो ओ ग्रेड जिसका आएगा वो नब्बे से इक्यानवे नंबर प्राप्त करेगा, ठीक है। वहीं जिसका ए प्लस आएगा, ए आएगा, बी प्लस आएगा, बी आएगा, सी आएगा, फिर पी आएगा। मतलब पी यदि आया आपका तो आप पास तो हो जाओगे, मतलब तैंतीस से ऊपर परसेंटेज है, ये तो क्लियर है। लेकिन यदि आपका जिस भी सब्जेक्ट के सामने एफ लिख के आ गया तो समझ लीजिए आप फेल है और आपका बत्तीस नंबर से नीचे नंबर है आपके, ठीक है, इसलिए आपके फेल है। लेकिन उन्होंने नंबर को मेंशन नहीं किया है, किस कारण किया है वो नहीं आने। अब आपको ध्यान रखना है नीचे यदि आप यूएफएम लगे होगा तो यूएफएम लिख के आएगा उसमें, ठीक है, उसको छोड़ दीजिए। अब यहाँ देखो परसेंटेज निकालने की यदि बात की जाए, पांचवें पॉइंट में उन्होंने परसेंटेज निकालने की बात की है, उन्होंने परसेंटेज निकालने की बात की है। जैसे कि मैंने आपको बताया था, जैसे कि जो सी जी पी ए था उसमें आपको 9.5 से गुणा करनी है, आपकी परसेंटेज निकल के आ जाएगी कि आप कितने परसेंट से पास है। तो वही उन्होंने कहा है percentage of marks C G P A into nine point five, ठीक है, समझ में आ गया। यहाँ उन्होंने डिवीजन लिख रखी है कि आप first division, second division, third division. यदि आप कह सकते हैं यदि आपकी सी जी पी ए 6.5 से ऊपर है, 10 के बीच में है, तो आप फर्स्ट डिवीजन में पास हैं। यदि आपकी 5 से 6 तक 6 के बीच में है, 5.0 से और 6.0 के बीच में है, तो आप कौन से में हैं, सॉरी 6.5 से के बीच में है, तो आपको सेकंड डिवीजन से पास है। यदि आप 4.0 से 5.0 के बीच में है तो आप थर्ड डिवीजन से पास है। ये यहाँ मेंशन किया गया है, ठीक है। और बाकी आपको क्या करना होगा मैं उसकी जानकारी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा, तो आप चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रखिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.